नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको दो मुँहे बालों की समस्या के लिए अदरक के इस्तेमाल के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, जो अदरक होता है वो लगभग हर घर की रसोई में मौजूद सबसे महत्वपूर्ण मसालों में से एक होता है। वहीं जहाँ कई लोकप्रिय व्यंजनों में स्वाद बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, वहीं बालों को स्वस्थ रखने के लिए भी यह एक बहुत ही अच्छी औषधि मानी जाती है। इसमें विटामिन्स और खनिज जैसे मैग्नीशियम, पोटेशियम और फास्फोरस प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। साथ ही इसमें फैटी एसिड भी होता है, जिससे बालों में चमक आती है, साथ ही बाल मॉइस्चराइज भी रहते हैं। तो दोस्तों, इसे दो मुँहे बालों की समस्या के लिए आपको अपने बालों में कैसे यूज़ करना है वो जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें, ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। दोस्तों, दो मुँहे बालों की समस्या को कम करने के लिए सबसे पहले तो तीन अदरक के टुकड़ों का जूस निकाल लीजिए और फिर जूस को आधा कप पानी में मिला दीजिए। अब इस मिश्रण को जो स्प्रे वाली बॉटल होती है उसमें डाल दीजिए। फिर बालों को धोने से पहले स्प्रे बॉटल की मदद से अदरक के इस मिश्रण को दो मुँहे बालों पर स्प्रे कीजिए। आप चाहें तो इस मिश्रण में अपना पसंदीदा कंडीशनर भी डाल सकते हैं। दोस्तों, बेहतर परिणाम पाने के लिए इस उपाय को हफ्ते में तीन बार दोहराइए। इससे आपके जो दो मुँहे बाल हैं वो समस्या से आपको बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसे घर पर ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।